Good morning, my dear children. How are you all? First of all, tell me one thing. Do you like to hear the stories? आपको stories सुनना अच्छा लगता है? Yes. Okay. तो फिर मैं आपको क्यों न आज एक story सुनाए? आप story सुनोगे? Okay. Today, I will tell you a story of three pigs. आज मैं आपको three pigs की story सुनाएंगे? Okay. You all might have seen the pigs, right? Pigs have heavy body, large head and small tail. जो pigs होते हैं न, वो बहुत मोटू मोटू होते हैं. बहुत मोटू मोटू होते हैं. मोटे से. मोटे ताजी. और उनकी small tail होती है. छोटी सी पूँच होती है. जैसे डॉगी की tail होती है न, डॉगी की तो लंबी होती है. लेकिन pigs की छोटी सी tail होती है. You all must have seen the pigs in pink and white color. है न, but you must have seen pink color pigs. जादा तर आपने pink color के pigs ही देखे होंगे. Right? Now, come with me. I will tell you the story. Yes, children. Now, it's story time. अब मैं आपको story सुनाएंगे. अच्छा, सबसे पहले आप मैं आपको बताओ कि ये कौन है जो गार्डन में खड़े हैं? Pigs. Yes, very good. So, our today's story is the three pigs. आपको पता है बच्छे? एक बार ना three pigs होते हैं. और वो तीनों pigs. सोचते हैं, ठी चलो अपना एक घर बनाते हैं. आपको पता है ना, घर तो रहने के लिए बहुत जरूरी होता है. जैसे हम सब घर में रहते हैं, वैसे पिग्स ने भी सोचा कि चलो रहने के लिए घर बनाएं. ठीक है? तो तीनों pigs ने डिसाइड किया कि हम तीनों अपना अपना घर बनाएंगे. तो फिर चलो देखते हैं, first pig ने अपना घर कैसा बनाया, फिर second ने और third ने कैसे कैसे अपना घर बनाया. तीनों pig सोचने लगे कि हम अपना घर कैसे बनाएं? तो जो first pig था, उसने सोचा कि मैं तो भई अपना घर ना straw के साथ बनाऊंगा, straw house बनाऊंगा, straw house मतलब घास फूस से, घास से अपना घर बनाऊंगा. तो first pig ने धेर सोरी घास इकठी की और उसने एक straw house बना लिया. और आपको पते हैं, जो second pig था, उसने अपना घर किस चीज़ से बनाया? उसने sticks के साथ अपना घर बनाया, उसने stick house बनाया, sticks मतलब कि लकडियों के साथ उसने अपना घर बनाया. तो अब third pig, बताओ third pig ने किस चीज़ से घर बनाया होगा? थर्ड pig ने अपना घर ब्रिक्स के साथ बनाया. ब्रिक्स मतलब इंटे. थर्ड pig ने बिटा अपना घर ब्रिक्स के साथ बनाया. आपको पता है हम सब ब्रिक्स हाउस में ही रहते हैं. जो ब्रिक्स होता है वो सबसे strong हाउस होता है. तो और पता है आपको जब थर्ड pig probabilities बना रहा था नपना ब्रिक्स हाउस तो दौनों पिक्स आपको उसको कहते हैं. लो जी हमारा तो घर रहेदी भी हो गया, हमारा घर तो बन गया. लो जी तुमारा तो घ़र पता है क्यों नहीं बना था उसका घर जल्दी से क्योंकि ब्रिक हाउस एक स्ट्रॉंग हाउस है और उसको बनने में टाइम लगता है ठीक है फिर एक दिन वहाँ पे एक वुल्फ आया उसने देखा अरे वा बई वा तीन मुटे ताजे पिक्स तो आपको पता है फिर वुल्फ ने क्या सोचा उसने सोचा कि मैं तो इन तीनों पिक्स को खाऊंगा अच्छा पहले मुझे बताओ वुल्फ कौन होता है भेडिया येस आपको पता है फिर उसके बाद क्या हुआ जो वुल्फ था ना उसने स्ट्रो हाउस और स्टिक हाउस को डिस्ट्रॉय कर दि उसको खतम कर दिया पता है कैसे है उसने स्ट्रो हाउस और स्टिक हाउस को फूक मार के डिस्ट्रॉय कर दिया कैसे मारते हो आप फूकी मार के बताओ मैं आमको येस और आपको पता है सिर्फ एक फूक मारने पे स्ट्रोग हाउस और स्टिक हाउस क्यों तूट गए क्योंकि बेटा वो स्ट्रोंग हाउस नहीं थे जब वुल्फ ने स्ट्रोग हाउस और स्टिक हाउस को डिस्ट्रोई कर दिया है ना खतम कर दिया तो दोनों पिग्स भागते हुए पता कहा गए दोनों पिग्स ब्रिक हाउस में थर्ड पिग के पास चले गए अब जब दोनों पिग्स भागते भागते ब्रिक हाउस में आ गए न तो उनके पीछे भागते भागते वूल्फ भी आ गया उसने फिर से सोचा कि चलो अब मैं इन तीनों को इस घर के अंदर से खाऊंगा लेकिन आपको पता क्या हुआ जब वुल्फ ने फुक्की मारने की कोशिश की तो ब्रिक खा उस नहीं टूटा बेचारा वुल्फ बहुत देर कोशिश करता रहा बट वो उनको नहीं खा पाया पहले तो मुझे बताओ क्यों नहीं खा पाया वो पेक्स क्योंकि तीनों पेक्स ब्रिक हाउस के अंदर थे और ब्रिक हाउस क्या है? स्ट्रोंग हाउस येस, शाबबाश इस टोरी का मॉरल क्या है? हाड वर्क अल्वेस पेज आफ भिटा हाड वर्क मीज महिनत पेज आफ मतलब जब हम महिनत करते हैं तो हमें उसका फल भी जरूर मिलता है अब आप मैम को बताओ कि इस कहानी में हाड वर्क किस ने किया? थर्ड पिग ने येस, गुड जिसने ब्रिक हाउस बनाया था थर्ड पिग वर्क अल्वेस पेज आफ जस बिकाउस अफ थर्ड पिग दे फर्स तू पिग्स वर सेवड थर्ड पिग की वज़े से दोनों पिग्स बच पाई थर्ड पिग ने महिनत भी की थी है ना, स्ट्रोंग हाउस बनाया था बट फर्स तू पिग्स ने महिनत नहीं की इसलिए उनकी जान खत्रे में पड़ गई सू थर्ड पिग हमें क्या सिखाता है बताओ that we all should work hard हमें हमेशा महिनत से काम करना जाए जो भी काम करो महिनत से करो अब आपको समझ आया तो सब आप भी मैम को प्रॉमिस करो कि आप हमेशा जो भी काम करोगे महिनत से करोगे अच्छा अब देखो मैम ने आपको किटी अच्छी स्टोरी सुनाई आपको समझ आई न सबको है ना तो फिर चलो अब जल्दी से दुबारा से अब एक बार स्टोरी लर्न करते हैं Now, my dear children let us start the story Once three little pigs decided to build their houses one built a house with straw and the second built with sticks the third pig built a strong house with bricks one day a wolf wanted to eat the three pigs the wolf destroyed the straw house and stick house the two scared pigs ran to the third house of bricks the wolf could not destroy the brick house and the pigs were saved the moral of the story is hard work always pays off now my dear children let us revise the story once more once once three little pigs decided to build their houses one built a house with straw and the second built with sticks the third pig built a strong house with bricks one day a wolf wanted to eat the three pigs the wolf destroyed the straw house and stick house the two scared pigs ran to the third house of bricks the wolf could not destroy the brick house and the pigs were saved the moral of the story is hard work always pays off so my dear children learn this story okay thank you bye-bye you